पूरे उत्तर भारत में कड़ाके की ठंड का अनुमान है और राजस्थान के कई जिलों में तो पारा शून्य से नीचे जा चुका है और इस मौसम में राजस्थान के रेगिस्तान में पहली बार बर्फ देखने को मिली है। कड़ाके की ठंड की वजह से हरियाणा और चंडीगढ़ से चंडीगढ़ ने स्कूल की छुट्टियां बढ़ा दी हैं। अब यहाँ पर जो स्कूल हैं वो 21 जनवरी से खुलेंगे। वहीं गाजियाबाद, लखनऊ और नोएडा में स्कूल कल से खुलने वाले हैं। बिहार में स्कूल की टाइमिंग साढ़े नौ बजे से सुबह से की गई है। दिल्ली में भी कल से स्कूल खुलने हैं और इसे बढ़ाने को लेकर अभी तक कुछ कहा नहीं गया है। जबकि राजधानी दिल्ली में भी कड़ाके की ठंड का अनुमान है। हालांकि आज अच्छी धूप यहां पर देखने को मिली है। हमारे सहयोगी प्रखर हमारे साथ जुड़ गए हैं। प्रखर, दिल्ली में ठंड का क्या हाल है ये बताइए आप, और जो स्कूल खुलने वाले हैं उसको लेकर भी चिंताएं हैं माता पिता के मन में।
जी ताबिश, देखिए पिछले कुछ दिनों से आपने देखा होगा दिल्ली में शीतलहर चलना शुरू हो चुकी है। जाहिर सी बात है क्योंकि पहाड़ों पे पिछले दो तीन दिनों से ज़ोरदार बर्फबारी जारी है। आप चाहे गुलमर्ग देखिए, शिमला देखिए, ज़ोरदार बर्फबारी हो रही है वहाँ पे। तो उसका जो असर है वो कहीं ना कहीं दूसरे राज्यों पे देखने को ज़रूर पड़ता है। अब जैसे आपने बात की छुट्टियों की, स्कूलों की जो छुट्टियाँ बढ़ाई गई हैं, जैसे चंडीगढ़ और हरियाणा की छुट्टियाँ 21 तारीख तक बढ़ा दी गई हैं वहाँ के स्कूलों की, और बिहार में वहाँ पे जो स्कूल की टाइमिंग्स हैं उनमें भी बदलाव किया गया है। नोएडा की अगर मैं आपको कुछ बात बताऊं तो नोएडा में जो कुछ स्कूल्स हैं उनमें ऑनलाइन क्लासेस का भी प्रावधान शुरू कर दिया गया है, लेकिन दिल्ली सरकार ने फ़िलहाल इस पर कोई एक्शन नहीं लिया है। तो अब क्योंकि ऐसे समय पे जहाँ पे तापमान, क्योंकि आईएमडी ने बोला है कि जो आने वाले दो तीन दिन हैं, दो तीन दिन हैं, उसमें जो तापमान है वो शून्य के करीब जा सकता है और ज़ोरदार शीतलहर आपको पूरे दिल्ली एनसीआर में देखने को मिलेगी। तो क्या दिल्ली सरकार इस पर कोई फैसला जल्द से जल्द लेगी, ये देखने वाली बात ज़रूर है।
शुक्रिया प्रखर आपका। बिल्कुल सबकी नज़र इस पर होगी कि क्या यहाँ पर भी छुट्टियाँ जो हैं वो बढ़ाई जाती हैं आगे दिल्ली में, क्योंकि जो मौसम विभाग का अनुमान है वो ये कि आने वाले कुछ दिनों में आपको शीतलहर का असर दिल्ली में और उत्तर भारत के बाकी जगहों पर देखने को मिलेगा, जिस तरह से पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी हो रही है।